गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, 27 जून के Morning Update में आपका स्वागत है। अगर हम कल की मार्केट का रिकैप देखें तो कल तीनों ही जो इंडिया के मेजर इंडेक्स थे वो पॉजिटिव में क्लोज हुए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, निफ्टी में लगभग आधे परसेंट की बढ़ोतरी हुई, निफ्टी बैंक निफ्टी में भी सेम हाल था और फिर निफ्टी में भी लगभग लगभग उतने ही परसेंट की बढ़ोतरी हुई है। और अगर आप इंडिया विक्स की बात करें तो इंडिया विक्स कल थोड़ी सी आधे पॉइंट की गिरावट के साथ तकरीबन चौदह पॉइंट पैंतालीस पे बंद हुआ है। और इस लेवल पे अगर आपको देखा जाए तो मार्केट स्टेबल है, कोई ज़्यादा बड़ा मूव आने के यहाँ पे चांसेस नहीं है। अगर वहीं हम यूएस मार्केट का हाल देखें तो देखिए यूएस मार्केट लगभग डाउ जोन्स में बहुत माइनर सी गिरावट है। अदरवाइज़ जो सेंटिमेंट्स हैं डाउ जोन्स में हो गए, एस एन पी में हो गए या नैस्डैक में हो गए, वो इस टाइम पे बुलिश ही हैं। अगर वहीं हम यूरोपियन मार्केट का हाल देखें तो यूरोपियन मार्केट में थोड़ी सी माइनर सी गिरावट है। और अगर आप देखें ट्रेंड, मेजर ट्रेंड, तो वो यहाँ तक की गिरावट के ही हैं। अगर आप देखेंगे सिर्फ एक लंदन का बाज़ार है जिसके भी न्यूट्रल होने के चांसेस हैं, ट्रेंड है, बट मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे भी थोड़ी बहुत हल्की फुल्की गिरावट देखने को मिलेगी। चेन इफेक्ट होगा बिकॉज आप देखिए फ्रांस का मार्केट और जर्मनी का जो मार्केट है वहाँ पे बेयरिश ट्रेंड है। अगर वहीं आप एशियन मार्केट की बात करें तो अगर आप देखें थोड़ी बहुत जापानीज बाज़ार में थोड़ी सी गिरावट है। उसके बाद अगर आप हांगकांग के हैंगसेंग में देखें तो यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट है। और इसके अलावा अगर आप देखें तो हल्की फुल्की माइनर गिरावट है, एज सच कोई मेजर गिरावट नहीं है किसी भी उसमें। और अगर आप जनरली मेजर ट्रेंड देखेंगे तो बुलिश ही है, एक्सेप्ट आपको हैंगसेंग में थोड़ा सा आपको जो है बियरिश ट्रेंड दिखाई देगा। और ये जकार्ता, शंघाई और सेट कंपोजिट में थोड़ा सा थाईलैंड के बाज़ार में आपको हल्के से गिरावट के ट्रेंड दिखाई दे सकते हैं। तो यही बात करें अगर हम टॉप गेनर स्टॉक की, जिन्होंने कल काफ़ी अच्छा गेन किया है, तो उसमें देखते हैं रिलायंस इंडस्ट्री है और Bharti Airtel, ultra chemical, ICICI bank और ग्रासिम इंडस्ट्री है। तो सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी अगर देखें तो रिलायंस इंडस्ट्री में चार परसेंट का उछाल आया है। लगभग लगभग ये स्टॉक अपना ऑल टाइम हाई के आसपास का ही है। अगर हम यहाँ देखें तो देखिए पिछले दस साल का हाई बनाया है रिलायंस इंडस्ट्री ने, और अगर आप देखें ये इस साल का तो सबसे हाईएस्ट है, तो अभी तक का सबसे हाईएस्ट तीन हज़ार सैंतीस है, तो ऑलमोस्ट लगभग उसी के लेवल पे है। और आप देखें भारतीय एयरटेल में भी सेम ट्रेंड दिखाई दे रहे हैं, ये भी लगभग ऑल टाइम हाई पे है। ये टेलीकॉम की न्यूज़ के कारण ये इम्पैक्ट आपको दिखाई दे रहा है। और अल्ट्राटेक सीमेंट में भी थोड़ी सी बढ़ोतरी हुई है, अगर आप देखें दो परसेंट की यहाँ पे बढ़ोतरी हुई थी। और आईसीआईसीआई बैंक को देखें तो इसमें भी तकरीबन डेढ़ परसेंट का उछाल आया है और ये स्ट्रॉन्ग बाई है बिकॉज ये भी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। और अगर आप देखें तो लगभग जो अभी लेवल है वो तकरीबन तकरीबन आसपास ही है इस साल के हाई के।
तो वहीं हम लूज़र स्टॉक की बात करें तो Apollo, Mahindra and Mahindra, Bajaj auto, steel, Tata steel, Hindalco. Mostly आपको देखिए ये ऑटो मेजर्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगे जिनमें गिरावट हुई है। और हिंडाल्को इंडस्ट्री, इसमें भी थोड़ी बहुत हल्की फुल्की गिरावट अपने को देखने को मिली है। और वहीं अगर आप हम टॉप लूज़र स्टॉक की बात करें, देखिए ध्यान से देखें अगर, तो यहाँ पे तकरीबन तकरीबन नील इंडस्ट्री में जो है आपका थोड़ा सा हाई लॉस वॉल्यूम है, अदरवाइज़ बाकी सब में माइनर माइनर सी जो है देखें आप गिरावट, ये ट्वेंटी परसेंट की गिरावट है और यहाँ पे दस परसेंट, यहाँ पे भी दस परसेंट। तो ये लगभग लगभग सारे पेनी स्टॉक ही हैं अगर आप देखें तो, जिनमें गिरावट हुई है। वहीं यहाँ बावन वीक में जो हाई स्टॉक है जितने भी, तो उनमें अगर थे सी एस सी है, एफ एल इंडिया है, बायोकॉन है, भारती एयरटेल है, अमारा राजा है, तो सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी आपको सी एस सी में देखने को मिल रही है। और अगर हम इसके अलावा करें all time fifty two week low stocks, तो इसमें अभी कोई स्टॉक नहीं है। वहीं हम बात करें मोस्ट एक्टिव स्टॉक जिनमें ज़्यादा ट्रेडिंग हुई है, तो Tata steel, ICICI bank, HDFC, State Bank of India और N T F, N T P C है। इसमें अगर आप देखें तो टाटा स्टील और H D F C bank, इन दोनों में ही गिरावट है। अदरवाइज जिन भी stocks में वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है तो वहाँ पे आप देखेंगे तकरीबन तकरीबन पॉजिटिव ट्रेंड ही है। वहीं अगर आप F I I D I का डेटा देखें तो आज जो है एफ आई आई जो है नेट सेलर रहे और D I I net buyer रहे। अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे बाइंग और सेलिंग डी I I और एफ I आई की, तो तकरीबन नेट नेट पॉजिटिव ही रहा है। क्योंकि क्या अगर आप पिछले दो दिन के ट्रेंड देखें तो डी I I ने जो है बिक्री ही की थी और वहीं जो है कल जो था एफ I आई ने खरीदारी की थी, लेकिन आज उन्होंने काफ़ी तीन हज़ार तकरीबन तीन हज़ार करोड़ की सेलिंग की है। तो यहीं अगर आप stocks देखें जो न्यूज़ में है, तो अदानी पोर्ट्स की जो है रेटिंग जो है वो इंक्रीज़ कर दी गई है एस एन पी ग्लोबल द्वारा। भारती एयरटेल, रिलायंस इंडस्ट्री और वोडाफोन, ये सब में स्पेक्ट्रम की न्यूज़ है, स्पेक्ट्रम परचेज किया है, तो उसके कारण ये जो stocks हैं ये खबरों में बने रह सकते हैं। वहीं आप देखें जे एस डब्ल्यू ने परचेज एग्रीमेंट साइन किया है गुजरात ऊर्जा विकास निगम के साथ सोलर प्लांट के लिए। और गोदरेज इंडस्ट्री में जो प्रॉपर्टी डिस्प्यूट चल रहा है, तकरीबन तीन हज़ार एकड़ की प्रॉपर्टी है मुंबई में, तो उसके सेटलमेंट के लिए जो है प्रमोटर ग्रुप्स ने फैमिली को परस्यू किया है। तो ये एक शार्दुल अमरचंद नाम की लॉ फर्म है, वो इन डिस्प्यूट को सेटलमेंट देख रही है। तो मोस्ट प्रोबेबली ये बहुत बड़ा लैंड पार्सल है, अगर इसका सेटलमेंट हो गया तो काफ़ी अच्छी जो है इनमें देखने को मिलेगा आपको सुधार। और वहीं देखिए एस जे वी एन ने जो है एम ओ यू साइन किया है ए एम ग्रीन अमोनिया के साथ फॉर अमोनिया प्लांट्स।
वहीं अगर आप देखें डॉक्टर लाल पैथ लैब जो है, इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है स्विट्ज़रलैंड की कंपनी के साथ। वहाँ के निकोटेन निकोटिनेल नाम का ब्रांड है उसको एक्वायर करने के लिए। वहीं टीटागढ़ रेल सिस्टम में देखें तो यहाँ पे जो प्रमोटर्स है उसने अपना स्टेक है थोड़ा सा कम किया है। और अगर आज हम देखें स्टॉक जिनमें डिविडेंड पे ट्रेड करें वो है टाइटन कंपनी और सुप्रीम पेट्रोकेमिकल। अगर अब हम आईपीओ का देखें जो अभी ओपन आईपीओ है तो अगर आप उनमें देखें तो एलाइड ब्लेंडर्स एंड डिस्टिलर्स का भी ओपन है और ब्रज आयरन एंड स्टील का आईपीओ भी अभी ओपन है, तो आप इनमें अप्लाई कर सकते हैं। वहीं ऑप्शन चेन का डेटा देखें तो निफ्टी जो था वो बुल रन पे ही चल रहा है, अभी भी स्ट्रॉन्ग बाई सिग्नल है, बट फिर भी निफ्टी जो है ओवरबॉट जोन पे है। तो करंटली ये था तेईस हज़ार आठ सौ अड़सठ के लेवल पे। अगर हम देखें इसका पहला रेजिस्टेंस जो है वो है तेईस हज़ार नौ सौ अड़तालीस पे, तो तकरीबन तकरीबन आप ये कह लीजिए कि डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास जो है इसका रेजिस्टेंस है। उसके बाद अगला रेजिस्टेंस है चौबीस हज़ार पे और उसके बाद है चौबीस हज़ार दो सौ अड़तालीस पे। और वहीं अगर आप सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट है तेईस हज़ार सात सौ उनतीस पे और उसके बाद अगला सपोर्ट है तेईस हज़ार पाँच सौ नब्बे पे एंड लास्ट सपोर्ट है तेईस हज़ार तीन सौ सत्तर। तो देखने वाली चीज़ रहती है, वैसे भी ओवरबॉट जोन में चल रहा है, बाइंग सिग्नल तो है बट थोड़ा सा आपको ध्यान से ज़रा ट्रेड करने की ज़रूरत है बिकॉज ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में है। वहीं अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी करंटली बावन हज़ार आठ सौ सत्तर पे है और अगर पहला रेजिस्टेंस देखें तो वो तिरपन हज़ार एक सौ चौदह पे है और उसके बाद अगला जो रेजिस्टेंस है वो तिरपन हज़ार तीन सौ अट्ठावन पे है एंड आखिरी रेजिस्टेंस है तिरपन हज़ार नौ सौ तिहत्तर पे। वहीं अगर हम सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट पहला जो है वो आपका है बावन हज़ार सात सौ चौवालीस पे और उसके बाद अगला जो सपोर्ट है वो है बावन पाँच सौ और उसके बाद जो सेकंड जो सपोर्ट है वो है बावन हज़ार एक सौ उनतीस पे और आखिरी सपोर्ट है आपका इक्यावन हज़ार पाँच सौ पंद्रह पे। थैंक यू दोस्तों।